तो यहाँ पर आप देख लो, ये है पूरा पंद्रह हज़ार का loan और ये मुझे मिला है पूरा का पूरा नौ महीने के लिए, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये नौ महीने के लिए loan मिला है। एक कॉमन सा सवाल है जो कि सभी बंदे कमेंट में लिखते हैं, तो मैंने सोचा कि वीडियो बना करके आपको बता दूं, ठीक है। फ़िलहाल यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे पंद्रह हज़ार का जो loan है वो पूरा का पूरा दो महीने के लिए मिला हुआ है, सॉरी नौ महीने के लिए मिला हुआ है। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये नौ महीने के लिए मिला है, जिसमें मैंने तीन EMI पे कर दी है और अभी छः EMI मेरी बाकी है, ठीक है। तो जो कमेंट आते हैं वो किस प्रकार के मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर ट्रांजैक्शन पहले क्लिक करेंगे, देखो तीन EMI हमारी सक्सेसफुली पेड हो चुकी हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो है हमारी छः EMI बाकी है। अब कई बंदों का क्या कमेंट है वो सुनो। देखो सवाल यहाँ पर ये है कि ये जो loan का जो EMI ड्यू डेट है वो कितना है हमारा पाँच तारीख का, ठीक है। पाँच तारीख का हमारा EMI का ड्यू डेट है, ओके। तो कभी कभार क्या होता है दोस्तों कि पाँच तारीख को हमारा पैसा नहीं कटता है, ठीक है फ्रेंड। ये पाँच तारीख का हमारा ड्यू डेट है। तो कभी कभार क्या होता है दोस्तों कि पाँच तारीख को जो है हमारा जो पैसा वो बैंक से ऑटो डेबिट नहीं होता है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में दोस्तों क्या है कि कस्टमर जो है घबरा जाते हैं कि भाई अब क्या होगा, हमको ओवर ड्यू लगेगा, पेनाल्टी लगेगी, तो क्या होगा। तो देखो मैं आपको सीधी भाषा में बताऊं इनका क्या रूल है। देखो इनका जो रूल है वो है कि पाँच तारीख से लगा करके, ओके, सात तारीख के बीच में, मतलब कि पाँच से सात दिन, ठीक है, सात तारीख तक आपके बैंक से कभी भी पैसे काटे जा सकते हैं, ओके। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर इन इस तारीख के बीच में संडे पड़ जाता है, ठीक है, या फिर लास्ट का शनिवार एंड संडे पड़ जाता है, बैंक का हॉलीडे होता है, तो भी पैसे आपके बैंक से नहीं काटे जाएंगे। ऐसी कंडीशन में कोई भी ओवर ड्यू चार्ज आपसे नहीं लिया जाएगा अगर आपके बैंक में पैसा मेंटेनेंस है तब। देखो अगर पैसा मेंटेनेंस नहीं है तो तो बाउंस होगा, ओवर ड्यू भी लगेगा और इनएच भी बाउंस होगा। और अगर आपके बैंक में पैसा है तो कुछ भी बाउंस नहीं होगा, ना यहाँ पर आपको जो है लेट पेनल्टी चार्ज लगेगा और ना ही आपको यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई भी जो है EMI पे वो मतलब ओवर ड्यू चार्ज लगेगा, ठीक है। आप देखो कई बंदे क्या करते हैं कि पाँच तारीख को पैसा जो है वो बैंक से नहीं कटता है तो वो अपने मैनुअल तरीके से पे कर देते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए, ठीक है। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी बंदों के साथ एक ऐसी प्रॉब्लम आई है कि पाँच तारीख को उन्होंने क्या किया, पैसा को भर दिया, ठीक है, क्योंकि ऑटो डेबिट नहीं हुआ, लेकिन अगले 24 घंटे बाद उनके बैंक से ऑटो डेबिट हो गया पैसा और वो रिफंड भी नहीं हुआ। तो अब ऐसे में जो है वो घबरा जाते हैं कि भाई पैसा मैंने पे कर दिया, ऑलरेडी पे कर दिया, लेकिन फिर भी हमारे बैंक से क्यों काटा। तो देखो मैं इसका भी आपको बता दूं समाधान। देखो money view का क्या रूल है, money view 20 तारीख से आपके पास पैसा पे करने का ऑप्शन चालू कर देती है, ठीक है। तो 20 तारीख को जैसे आपके पास ऑप्शन चालू होता है, 21 तारीख को होता है, सॉरी फ्रेंड, 21 तारीख को हो जाता है, तो आपको 21 तारीख को ही अगर पैसा पे करना है, 21 से लेकर के आप 30 तारीख के बीच तक अगर पैसा वो आपने मैनुअल तरीके से पे करते हो तो बैंक में किसी भी प्रकार का आपका चार्ज जो जो है बैंक से जो है EMI नहीं काटी जाएगी। लेकिन वहीं पर अगर आप इसकी EMI डेट पर 5 तारीख को पैसा पे करते हो मैनुअल, तो आपके बैंक से पैसे काट लिए जाएंगे। क्योंकि ये लोग क्या करते हैं कि 1 तारीख को ये आपका जो EMI है, ठीक है, उतना अमाउंट भर के ये चेक जो है बैंक को जमा कर देते हैं, ठीक है। जैसे अब, अब आपकी चेक बैंक में जमा हो चुकी है तो भाई बैंक वालों को तो पता है नहीं कि आपने पैसा भर दिया money view का, ठीक है ना। तो money view में तुमने ऑटो डेबिट सेट किया हुआ, बैंक को इन्होंने इन्फॉर्मेशन दे दिया 5 तारीख को कि भैया पैसा हमारे पास नहीं आया, पैसा भेज दो। तो आप भले ही मैनुअल तरीके से पैसा भर दो, लेकिन बैंक जो है वो पे कर देगी money view को पैसा, ओके, ये होता है। तो मेरे भाइयों 5 तारीख के बाद आपको मैनुअल कभी भी पे नहीं करना है। 21 तारीख से लगा करके 30 तारीख तक आप मैनुअल पे कर सकते हो, ठीक है ना। तो बस वीडियो में यही बताना था। वीडियो आपको अच्छा लगा हो, यूजफुल जानकारी लगी हो तो कमेंट जरूर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।